इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेधा.com की जैसे कि आप में से काफी सारों लोग को पता है कि एक लंबे टाइम से हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाने की कोशिश कर रहे हैं जिस पर लॉयर्स और पब्लिक एक साथ जुड़ सके पब्लिक को अगर कोई भी लीगल प्रॉब्लम हो तो वहां उस प्लेटफॉर्म पर वो उसका सॉलिशन ले सके और साथ ही लॉयर्स उस पर अपना अकाउन बना कर अपनी लीगल नॉलिज को पब्लिक के साथ शेयर कर सके आर्टिकल्स के जरीए, पोस्ट के जरीए ये जो questions पब्लिक पूछती है उसके जरीए तो vedha.com वही legal platform है जो हमने तयार किया है वेधा का full form है वेधानिक, वेधानिक एक हिंदी का शब्द है जिसका मतलब होता है legal यानि कानून तो vedha.com एक ऐसा platform है जहाँ पर lawyers अपना account बना सकते हैं और अपनी knowledge को articles के जरीए, post के जरीए public के साथ share कर सकते हैं और public भी वहाँ पर account बना कर उनके साथ जो problems होती है उनको share कर सकती है और अगर उनके साथ कोई legal problem हुई है तो उसको उन्होंने कैसे solve किया है वो भी उहाँ पर share कर सकती है जिसे कि दूसरे लोगों को उससे help मिले तो ये एक legal platform है जहाँ पर आप जो भी photos, videos या जो भी documents share करते हैं वो सभी law से related होते हैं vedha.com को three parts में divide किया गया है एक तो है vedha.com जिसे आप अपने computer, laptop या अपने mobile phone पर किसी भी browser में access कर सकते हैं vedha.com टाइप करके और दूसरी है vedha application जोके android mobile phone पर vedha website को easily access करने के लिए बनाया गया है इस application को आप play store से download कर सकते हैं और तीसरा है vedha messenger जिसे chat करने के लिए बनाया गया है हमारी ये कोशिश है कि अगले कम से कम time में vedha.com पर ज्यादा से ज्यादा lawyers को लाया जाए उनको join कराया जाए ताकि public कोई भी problem जब share करे तो उसको ज्यादा से ज्यादा solutions मिले साथी जो lawyers है या legal knowledge वाले persons है या जो vedha के users है उनसे आप vedha messenger की help से chat कर सकते हैं चैट तो आप vedha.com website पर या vedha application में भी कर सकते हैं लेकिन vedha messenger सिर्फ chat के लिए बनाया गया है तो इसलिए इसमें chat करना काफी easy है तो चलिए हम आपको बताता हूँ के vedha.com, vedha application और vedha messenger को आपको कैसे use करना है और कैसे आप इसका benefit ले सकते हैं आप अपने computer laptop या अपने mobile phone पर कोई भी एक browser उपन कर लिजिए उसमें आप type करिए vedha.com ये type करते ही आपके सामने vedha का welcome page आजाएगा इसकी welcome page पर आपको दो option मिलेंगे register और login का अगर आपने already account बनाया हुआ है तो आप यहाँ पर अपनी user ID यहाँ पर password डाल कर direct login कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो अपने social media account जैसे के facebook, google, twitter, linkedin ये फिर instagram की through भी इसमें direct login कर सकते हैं लेकिन अगर आप new हैं और आप एक नया account बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ register पर click करेंगे register पर click करते ही आपके सामने यहाँ पर एक form आजाएगा यह form आपको fill करना है यहाँ पर आपको अपना username डालना होगा username वही name है जिसको डाल करके आप बाद में login करेंगे तो यहाँ पर आप अपना name डाल दीजिए small letters में बिना किसी space के इसके बाद यहाँ पर एक email address डालेंगे email address आपका valid होना चाहिए क्योंकि अगर आप password भूल जाते हैं तो इसी email address पर आप उसको recover कर सकते हैं यहाँ पर आप password चूज कर लिजी, password आपका strong होना चाहिए ताकि कोई और आपके account को access न कर पाए यहाँ पर password को confirm कर दीजी यहाँ पर gender चूज कर लिजी, male, female इसके बाद यहाँ पर यह capture है, इसको आप टिक कर दीजी इससे पता चलेगा कि आप robot नहीं है, आप एक इंसान ही है निची यहाँ पर term or conditions को agree कीजी और यहाँ let's go पर click कर दीजी अब आपका account यहाँ पर लगबग तयार है अब आपको यहाँ पर एक profile photo लगानी होगी जिसके लिए आप इस camera icon पर click करेंगे जहाँ पर भी photo रखा हुआ है, आप उसको choose करेंगे और open कर देंगे यहाँ पर आपकी profile photo upload हो जाएगी इसके बाद आप 7 continue पर click करेंगे और यहाँ पर बागी की details फिल करेंगे सबसे पहले यहाँ पर आप अपना first name, last name और यहाँ पर अपनी country choose कर लीजिए और अगर आप चाहें तो यहाँ पर अपनी date of birth भी डाल सकते हैं जिससे दूसरे लोगों को पता चले कि आपका birthday कवाता है इसके बाद यहाँ save and continue पर click कीजिए यहाँ पर आपका account successfully create हो चुका है अब जितने लोगों ने भी यहाँ पर कुछ भी update किया है वो आप देख सकते हैं साथी जैसे कि हमने यहाँ पर profile picture update की है तो वो यहाँ पर आ रही है दूसरे लोगों ने यहाँ पर जो भी डाला है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड में यहाँ पर आपको वो users मिलेंगे जिन्होंने alreadyveda.com पर account बनाया हुआ है add friend पर click करके उन्हें आप अपने friend list में add कर सकते हैं यहाँ पर three dot दी गई है इसमें आपको सारी settings मिल जाती है अपने name पर click करके आप अपने profile को यहाँ से देख सकते हैं यह आपका profile रहेगा यहाँ पर आप cover photo भी upload कर सकते हैं और यहाँ से आप अपनी profile picture को भी edit कर सकते हैं जितनी भी चीज़े आप update करेंगे वो आप यहाँ अपने profile में देख सकते हैं आपके friends, आपके albums, आपके likes, आपके groups और आपकी सारी details यहाँ पर show होती है three dot पर click करके यहाँ पर एक option है edit का यह general setting का इस पर आप click करेंगे तो आपके सामने आपके account की पूरी settings आ जाएगी यहाँ पर आप अपना username, email id, अपना phone number, अपना gender और निचे profile में जाकर के बागे की settings जैसे के first name, last name, अपने बारे में अपनी location या आप कहाँ पर काम करते हैं अपनी website, अपना college university name और निचे यहाँ पर अगर आपके पास कोई law degree है, आप advocate है तो यहाँ से आप अपने degree choose करेंगे और अगर आप कहीं पर practice करते हैं तो आप legal practice area यहाँ पर डाल कर सेव कर दीजिए यहाँ पर एक option है verification का, इससे आप अपने account को verify करा सकते हैं लेकिन account को verify कराने के लिए आपका advocate होना जरूरी है अगर आप lawyer हैं तो आप यहाँ verification पर click करेंगे यहाँ पर अपना full name type करेंगे और यहाँ पर आप अपना license number और अपनी details add करेंगे आपने कौन सा course किया हुआ है, कब किया था और यहाँ पर आप अपनी एक ID अपलोड करेंगे और यहाँ पर अपने एक photo अपलोड करेंगे और send कर देंगे आपकी details को verify किया जाएगा और अगर सब सही पाई जाती है तो आपको एक verification badge दे दे जाएगा जो कि आपके नाम के साथ लगा हुआ होगा जैसे कि यहाँ पर advocate सलीम है यह verified lawyer है तो यहाँ पर एक verified badge लगा हुआ है अब यहाँ पर man चीज आती है कि आपको इसका फायदा क्या होगा देखी पहले तो यहाँ पर एक blog दिया गया है इस blog में आपको law से related काफी सारे articles मिलेंगे जैसे कि यहाँ पर एक article है कि rent agreement 11 महिने के लिए ही क्यों बनवाया जाता है तो इस पर click करके आप इसको read कर सकते हैं और साथ कि आप इसको किसी भी social media पर share भी कर सकते हैं अगर आप lawyer है यह lawyer student है यह आपको law की कोई knowledge है तो आप यहाँ अपना खुद का article भी लिख सकते हैं माई articles पर click करेंगे और यहाँ create पर click करेंगे तो आपके सामने article का option आ जाएगा यहाँ पर आप title देंगे यहाँ पर एक short description देंगे यहाँ पर एक थमने लगाएंगे और यहाँ पर अपना पूरा article टाइप कर देंगे यह अगर लिखा हुआ है तो यहाँ पर paste कर देंगे इसके बाद category यहाँ से आप choose कर लेंगे किस category का article है यहाँ पर एक tag डालेंगे और यहाँ publish कर देंगे आपका article यहाँ vedha.com पर publish हो जाएगा अब बात आती है कि अगर आपको कोई legal problem आती है तो आप उसका solution vedha.com पर कैसे ले सकते हैं तो पहली चीज तो है blog आप यहाँ blog में articles read कर सकते हैं loss related दूसरी चीज़ा है यहाँ पर post इसमें आप कोई भी photo, video या कोई भी gif image या कोई भी document यहाँ पर publish कर सकते हैं जैसे कि अगर आपको कोई legal problem है तो आप यहाँ details में mention कर सकते हैं कि आपको क्या problem है और इसके बाद आप post पर click कर देंगे आपकी problem यहाँ पर publish हो जाएगी तो जितने भी lawyers हैं या legal knowledge वाले persons हैं वो आपकी problem का answer देंगे उसका solution देंगे जैसे कि यहाँ पर इन्हें एक question पूछना था तो इन्होंने इस तरीके से यहाँ पर एक question डाल दिया तो नीचे यहाँ पर देखी इसके answers आ गए है इसी तरीके से अगर कोई और person यहाँ पर अपनी problem शेर करता है और आपको lucky knowledge है तो आप यहाँ पर उसको solution दे सकते हैं और तीसरी चीज़ है कि आप lawyer से यहाँ पर chat कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर मुझे कोई problem है और मैं इशान से पूछना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं search कर लूँगा इशान का name डाल कर यहाँ पर आ जाएगा यहाँ पर verification badge लगा हुआ है इसका मतलब यह official account है तो यहाँ पर हम ad friend करेंगे और यहाँ पर कोई भी message भेड़ सकते हैं और directly यहाँ पर chat कर सकते हैं यह chat करना काफी easy है और यहाँ से आप इसको fully screen पर भी ला सकते हैं अब यहाँ पर देखिए chat करने का कितना easy system है vedha.com पर जितने भी lawyers join करेंगे या join कियो हुए हैं उसे आप chat कर सकते हैं यह कोई भी lawyer आपसे भी chat कर सकता है इसी तरीके से अब दूसरा है यहाँ पर vedha application इसका link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा यह आप directly play store से download कर सकते हैं पिले स्टोर पर एक परसन ने 7 अलग-अलग fake accounts बना कर vedha application को rating दी है 1 star और यहाँ पर कुछ घटिया से comments भी किये हैं इसके 7 fake accounts की detail यहाँ पर है जो इसने अलग-अलग नामों से बनाए हैं एक ही device पर इसके इन 7 accounts को Google को में report कर चुका हूँ जिसमें से इसके 4 accounts को delete कर दिया गया है और बाकी के 3 accounts भी इसके जल्दी ही delete हो जाएंगे तो जब भी हम कोई काम करते हैं तो ऐसे ऐसे 2-4 लोग तो आते ही हैं लेकिन इन जैसों को handle करना भी हम लोग को आता ही है तो अगर आपको कोई भी problem है तो आप यहाँ पर सही से अपनी problem को describe कीजिए उसका solution निकाला जाएगा लेकिन यह कोई तरीका नहीं है कि 8-10 fake account बना कर उसके जरीए rating दे करके किसी application की rating को खराब किया जाए यहाँ पर हम वेधा को download कर चुके हैं आपन करेंगे आपन करने पर कुछ इस तरीके का user interface आपको देखने को मिलता है यहाँ पर आपको कुछ permissions देनी होती है और यहाँ पर आपके सामने इसका welcome page आ जाता है अगर आपने पहले से account बनाया हुआ है तो इसी तरीके से user ID पासव करके let's go पर click करेंगे तो आप वेधा में यहाँ पर account create कर पाएंगे कुछ लोगों को इस capture को fill करने में problem आती है तो इसको fill करना काफी easy है आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ photos आते हैं और उपर लिखा हुआ है store front तो आप यहाँ पर store front जो भी photos हैं उनक log in कर लेता हूँ log in करने के बाद आपके सामने इस तरीके से यहाँ पर application show होगा यह application इसलिए बनाया गया है ताकि आप अपने android mobile phone पर वेधा को easily access कर पाए तो यहाँ पर भी आप अपनी problem को इसी तरीके से post कर सकते हैं यहाँ पर आप कोई photo या कोई documents भी post कर सकते हैं यहाँ three dot पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको सभी options मिल जाएंगे यहाँ blog पर click करेंगे तो आपके सामने blog आ जाएगा और आप यहाँ पर किसी भी article को read कर सकते हैं चली हम बात करते हैं वेधा messenger की वेधा messenger में सिर्फ आप chat कर सकते हैं तो यहाँ से हम इसको install कर लेते हैं आप वेध messenger यहाँ पर download हो चुका है open पर click करके इसको हम open कर लेते हैं यहाँ पर आपको कुछ permissions देनी होगी और आपके सामने यहाँ पर login screen आजाएगी यहाँ पर आप Google या Facebook के थूरू login कर सकते हैं या आपने वेधा पर जो account बनाया हुआ है वो user ID, password यहाँ पर डालेंगे और login पर click कर login करते ही आपके सामने यहाँ पर welcome screen आती है आप इसे next करेंगे यहाँ पर जो permissions मंगता है उसको आप allow कर देंगे डन करते ही आपके सामनी हाँ पर messenger आजाएगा यहाँ पर आप किसी से भी chat कर सकते हैं यहाँ पर आप click करेंगे तो आपकी friend list यहाँ पर आजाएगी और जिससे भी आप chat करना चाहते हैं उस पर click करेंगे और यहाँ पर directly आप उससे chat कर सकते हैं यहां पर आपको काफी सारे options मिलते हैं आप कोई file भी attach कर सकते हैं आप कोई emoji भी send कर सकते हैं याप कोई contact भी यहां पर send कर सकते हैं और अगर आप चाहे तो यहां पर कोई audio record करके भी send कर सकते हैं इसके लिए यहां audio पर click करेंगे आपको जो भी problem है आप यहाँ पर record करेंगे recording चल रही है इसके बाद इसको छोड़ देंगे और यहाँ send पर click कर देंगे recording send हो जाएगी यहाँ three dot पर click करके जिससे आप chat कर रहे हैं उसका profile भी देख सकते हैं यहाँ पर यह इशान का profile है इसी तरीके से आप अपना profile भी यहाँ messenger में set कर सकते हैं जिनसे आप chat कर रहे हैं उनकी list यहाँ पर आएगी और आप यहाँ पर कोई stories भी लगा सकते हैं जैसे कि whatsapp में status लगात जाती है इसको join करने के लिए यह verification के लिए और ना ही किसी user से इसमें कोई fees ली जाती है कोई भी legal सलाह लेने के लिए इसको बनाने का हमारा मकसा सिर्फ और सिर्फ यह है कि lawyers और public एक ही platform पर मिल सकें और वहाँ पर ज्यादा से ज्यादा legal knowledge को share किया जाए ताकि लोग उससे फ और फिर लाको रुपे की loot होती है तो अगर आपको शुरू में ही पता चल जाए कि यह agreement एक fake agreement है तो आप उस fraud से बढ़ सकते हैं तो इसलिए legal knowledge बहुत ज्यादा जरूरी है अपने rights को जानने के लिए भी और अगर आपके साथ कोई legal problem आती है तो उसको solve करने के लिए भी तो कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों की इसके जरीए help कर पाए और अगर आप एक lawyer है आप एक advocate है तो आप इसको ज़रूर जॉइन कीजिए आपके नाम के साथ आपको verification badge भी दिया जाएगा और आप इस पर एक अच्छी legal community बना सकते हैं So guys अब आप समझ चुके होंगे के vedha.com क्या है और इसको कैसे use करना है जल्दी ही हम इसकी official launching भी रखेंगे कुछ reasons की वजहा से अभी उसको delay किया जा रहा है